डियर स्टूडेंट, आप सभी का AP study commerce and English Guruji channel में स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर सत्रह अट्ठारह तक कवर किया है। क्वेश्चन नंबर सत्रह तक मेरे ख्याल से कवर हुआ है। ये देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह तक कवर किए हैं यहाँ तक। और अभी जो बनाएँगे वो क्वेश्चन नंबर अठारह है, त्याग अनुपात से संबंधित है। तो इस प्रश्न को बनाने से पहले हम लोग सबसे पहले चलते हैं उदाहरण के प्रश्न की ओर और, इसके जो थ्योरी है उसको थोड़ा सा पढ़ते हैं और समझते हैं कि ये क्वेश्चन किस प्रकार से बनेगा, क्योंकि आपको बेसिक चीज़ें कंप्लीट होनी चाहिए, बेसिक चीज़ों का ज्ञान अच्छे से होना चाहिए, तो आपका जो ज्ञान का स्तर है वो हमेशा अच्छा रहेगा। इसलिए सबसे पहले हम बेसिक को समझते हैं क्या लिखा है यहाँ पर। तो यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, त्याग अनुपात की गणना जब नया लाभ हानि अनुपात दिया हो। तो जब नया लाभ हानि अनुपात दिया रहेगा उस समय त्याग अनुपात की गणना किस प्रकार से करनी है ये बता रहा है। तो जब प्रश्न में पुराने साझेदारों के लाभ विभाजन अनुपात, लाभ हानि विभाजन अनुपात के साथ नए साझेदार सहित अन्य साझेदारों का नया लाभ हानि अनुपात ज्ञात हो। क्या बोल रहे हैं कि जब प्रश्न में पुराने साझेदारों के लाभ हानि विभाजन अनुपात के साथ नए साझेदार सहित अन्य साझेदारों का नया लाभ हानि अनुपात ज्ञात हो, ऐसी दशा में पुनः लाभ हानि अनुपात की गणना करने की आवश्यकता नहीं होती है, केवल त्याग अनुपात की गणना की जा सकती है जो पुराने लाभ हानि अनुपात में से नया लाभ हानि अनुपात घटाकर ज्ञात किया जा सकता है। अब इसका फार्मूला भी दिया हुआ है, देखिए फार्मूला क्या दिया, त्याग अनुपात बराबर पुराना अनुपात माइनस नया अनुपात। कहने का तात्पर्य यही है कि अगर उदाहरण के प्रश्न नौ को दे, नौ को देखेंगे तो हमको समझ में आ जाएगा। जैसे यहाँ पर प्रश्न में दिया एक्स वाई का अनुपात दिया पाँच अनुपात तीन, ये क्या हो गया, ये पहले जब दो साझेदार थे तो उस समय उनका अनुपात था पाँच अनुपात तीन था, लेकिन जब जेड को साझेदारी में प्रवेश किए, जेड को जब साझेदारी में शामिल किए तो क्या हुआ, एक्स वाई जेड तीन लोग हो गए। अब इन तीन लोगों का जो नया अनुपात है वो यहाँ पर दिया हुआ है, देखिए पाँच अनुपात तीन अनुपात दो, मतलब प्रश्न में दोनों दिया है, एक तो एक्स वाई का पुराना अनुपात और नया जो साझेदार बना उसके बाद एक्स वाई जेड का तीनों का नया अनुपात, तो पाँच अनुपात तीन अनुपात दो हो गया। ठीक, तो यहाँ पर एक्स और वाई का त्याग अनुपात ज्ञात कीजिए करके बोल रहे हैं प्रश्न में। ठीक है, तो हमको इन चीज़ों को समझना है। प्रश्न में ऐसे ही आता है कि एक्स वाई का अनुपात पहले दिया है और एक्स वाई जेड जो नया साझेदार उसका तीनों का नया अनुपात दे दिया, तो पाँच अनुपात तीन अनुपात दो। अब हमको एक्स और वाई का त्याग अनुपात की गणना करनी है और त्याग अनुपात की गणना करने के लिए हमारे पास फार्मूला है, त्याग अनुपात बराबर पुराना अनुपात माइनस नया अनुपात। तो पुराना अनुपात कौन सा हो गया, तो एक्स वाई के ये देखिए पाँच और तीन है, तो पाँच बटे आठ और तीन बटे आठ, आठ कहाँ से आएगा, तो पाँच और तीन को जोड़ेंगे ना, मतलब आठ भाग में से पाँच भाग एक्स का और तीन भाग वाई का, तो इसको हम बटे के रूप में इस प्रकार से लिख सकते हैं, पाँच बटे आठ और वाई का तीन बटे आठ लिख सकते हैं।
तो यहाँ पर देखिए सीधा क्या कर दिया है, हल में त्याग अनुपात बराबर लिखा है पुराना अनुपात माइनस नया अनुपात। पुराना अनुपात ये वाला पाँच बटे पाँच और तीन है तो पाँच अनुपात तो तीन तो पाँच बटे आठ और तीन बटे आठ यहाँ पर वाई का, ठीक। अब इसमें माइनस करेंगे किसको, तो नया अनुपात को। किसको माइनस करेंगे, नया अनुपात। तो नया अनुपात कहाँ ये दिया है एक्स वाई जेड का नया अनुपात, तो इसमें तीन पाँच तीन और दो, मतलब पाँच भाग किसका, एक्स का, वाई का तीन भाग और जेड का दो भाग। तो पाँच भाग मतलब पाँच बटे कितना लिखेंगे, तो यहाँ पर देखिए पाँच बटे कितना लिखेंगे, तो पाँच तीन आठ और दो दस, मतलब टोटल कितना भाग हो गया, इन तीनों को योग लगा देंगे तो टोटल भाग है पाँच तीन आठ और दो दस, मतलब दस भाग, और दस भाग में से पाँच भाग किसका, एक्स का। तो हम यहाँ पर लिख दिए पाँच बटे दस, ये वाला पाँच बटे दस, तो पाँच बटे आठ माइनस पाँच बटे दस कर देंगे, क्योंकि पुराना अनुपात घटाना है नया अनुपात को, तो नया अनुपात जो है उसको घटा दिए, ठीक है। उसके बाद दूसरा y का, तो y का भी हम यहाँ पे देखिए पुराना अनुपात तीन बटे आठ है, अब माइनस कर देंगे, ये तीन है, तीन बटे दस हो जाएगा, ठीक है, टोटल का तीन बटे दस। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस आठ और दस का लघुत्तम समावर्तक लेना पड़ेगा हमको, आठ और दस का। तो आठ और दस का लघुत्तम समावर्तक आप निकाल लीजिए, कैसे निकालना है आपको सबको बताया था उस पिछले वाले वीडियो में, नहीं जान रहे हैं तो एक बार मैं फिर से बता देता हूँ आपको। ये देखिए, जैसे मान लीजिए यहाँ पे आठ है और कितना है, दस है, आठ और दस का लघुत्तम समावर्तक निकालना है, तो ये ऐसा खींचिए आप और आठ और दस लिख दीजिए यहाँ पे, ठीक है। अब ऐसी संख्या से यहाँ पर भाग देंगे, देखिए किससे आ जाएगा, दो से, दो चौक आठ, दो पंचे दस। अब यहाँ पर किससे जाएगा, चार से जाएगा, चार एक कम, अब पाँच आए तो पाँच को लिख देंगे फिर, अब पाँच से ही जाएगा ये तो पाँच एक कम, ठीक है। यहाँ पर देखिए जब तक एक एक नहीं आएगा तब तक आपको इस प्रकार से कटाते जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दो चार और पाँच, मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा, दो गुणित चार गुणित पाँच लिख देंगे बराबर चार, यहाँ से गुणा भी कर सकते हैं, जैसे दो चौक आठ, आठ पंचे चालीस, मतलब कितना आ गया यहाँ पे चालीस। तो लघुत्तम समावर्तक कितना लिखेंगे हम, चालीस। तो यहाँ पर देखिए लघुत्तम समावर्तक चालीस लिख दिया। अब इस चालीस को भाग देंगे आठ से, क्योंकि हर हर से भाग देना पड़ता है, तो दोनों हर से भाग देंगे और उसके ऊपर वाले से गुणा करवाएंगे। जैसे इस हर से भाग देंगे आठ से चालीस को, तो आठ पंचे, मतलब यहाँ पर चालीस का भाग कैसे देंगे, तो ये देखिए चालीस बटे चालीस भागित आठ कर देंगे, आठ पंचे और पाँच, यहाँ पे चालीस आ गया तो यह कट जाएगा, ठीक है। आपने दसवीं में भी पढ़ा है, नौवीं में भी पढ़ा है इस चीज़ों को, इसमें ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये जो भागफल, इसको क्या बोलते हैं, भागफल बोलते हैं। इसी भागफल का गुणा हम करेंगे किससे, इस ऊपर वाले से, इस हर से। जैसे आठ से भाग दिए तो उसका जो भागफल आया उसको उसी आठ के हर से गुणा करना है, तो आठ पंचे ये पाँच आया यहाँ पे, पाँच का गुणा ऊपर वाले से करें पाँच पचे पच्चीस। उसी प्रकार चालीस को दस से भाग देंगे तो दस चौक कितना आएगा, दस चौक चार आएगा, चार का गुणा ऊपर वाले से कीजिए चार पंच छः बीस, ठीक है। पच्चीस में बीस को माइनस कर देंगे कितना बच गया, पाँच, और यहाँ पे चालीस का चालीस लिखेंगे बटे करके, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए वाई का भी ठीक उसी प्रकार से करेंगे, तीन बटे आठ माइनस तीन बटे दस, ये यहाँ से लिख दिया पुराना और नया, तो तीन बटे आठ और तीन बटे दस बराबर क्या हो जाएगा, पंद्रह, यहाँ पे चालीस, आठ और चालीस का लघुत्तम समर्थक चालीस, अब आठ पाँच छः पाँच और पाँच तिया पंद्रह, और यहाँ पे भी दस चौक चार आया, चार का गुणा ऊपर वाले से चार तिया बारह, बराबर कितना हो जाएगा, पंद्रह में बारह जाएगा तो तीन, तीन बटे चालीस, ठीक है। यहाँ पर देखिए दोनों का हर बराबर है, हमको किसी प्रकार गुणा भाग करने का आवश्यकता नहीं है, तो हम डायरेक्ट लिखते हैं कि पाँच अनुपात तीन, अतः एक्स और वाई का त्याग अनुपात बराबर पाँच अनुपात तीन होगा। क्लियर है। ये उदाहरण क्रमांक नौ, उदाहरण नंबर नौ को आप स्पष्ट ऐसे ही बनाना है, ठीक है। तीन नंबर का प्रश्न, चार नंबर का प्रश्न भी पूछ देता है ऐसी क्वेश्चन को, इसको विशेष ध्यान रखना है। अब हम चलते हैं कि इसमें उदाहरण क्रमांक दस में और समझते हैं कि उदाहरण क्रमांक दस कैसे ही बनेगा। तो यहाँ पर देखिए ए बी तथा सी साझेदार हैं जिनका लाभ विभाजन अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात एक है। उन्होंने डी को साझेदार बनाया। किसको साझेदार बनाया? डी को। पहले कितने लोग थे? तीन लोग थे, तो तीन लोगों का अनुपात दिया है तीन अनुपात दो अनुपात एक, ठीक। उसके बाद ए बी सी डी का नया लाभ नया लाभ विभाजन अनुपात पाँच अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात दो है। त्याग अनुपात की गणना कीजिए। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे दिया है पुराना अनुपात ए बी सी का तीन दो और एक, नया अनुपात ए बी सी डी का तीन पाँच तीन दो दो, इस प्रकार से लिख लेंगे। उसके बाद त्याग अनुपात की गणना करनी है, तो त्याग अनुपात की गणना यहाँ पर डायरेक्ट कर दिया है, आप सबसे पहले दिया है करके लिख लेना, उसके बाद ही करना। तो हम सबसे पहले जो है इस प्रकार से लिख लेंगे। यहाँ पर देखिए हमने लिखा है दिया है करके पुराना अनुपात ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर तीन अनुपात दो अनुपात एक। इसको हम बटे फॉर्म में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, देखिए तीन दो पाँच एक छः है, टोटल छः है, छः भाग में से तीन भाग तो तीन बटे छः, बी का दो भाग तो दो बटे छः और सी का एक भाग मतलब एक बटे छः। और इसी प्रकार नया अनुपात जो दिया है वो है A B C, A B C और डी पाँच अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात दो, मतलब इसको कैसे लिख सकते हैं, पाँच तीन आठ नौ दस दो बारह, मतलब टोटल बारह है। इन सबको जोड़ेंगे तो, तो पाँच बटे बारह।
बी का तीन बटे बारह, सी का दो बटे बारह और डी का दो बटे बारह, ठीक है। इस प्रकार से अब हमको क्या निकालने के लिए बोल रहा है, त्याग अनुपात। तो त्याग अनुपात के सूत्र है पुराना अनुपात माइनस नया अनुपात, ठीक है। पुराना अनुपात माइनस नया अनुपात बोल रहा है, तो पुराना अनुपात और नया अनुपात दोनों दिया हुआ है यहाँ पर देखिए, तो पुराना अनुपात में नया अनुपात को घटाएंगे। चलिए ठीक है, तो ये जैसे ए का कितना है, हम्म, पुराना अनुपात तीन बटे छः है और बी का ए का कितना यहाँ पर नया अनुपात पाँच बटे बारह, तो पाँच तीन बटे छः माइनस क्या कर देंगे, पाँच बटे बारह कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसको प्रश्न से ही समझ जाते हैं, यहाँ पे तीन बटे छः माइनस पाँच बटे बारह हो गया। तीन बटे छः किसका, तो पुराना अनुपात को, और पाँच बटे बारह नया अनुपात को। अब इन इनका दोनों का क्या निकलेगा, छः और बारह का लघुत्तम समापवर्तक। तो छः और जब बारह का लघुत्तम समापवर्तक निकालेंगे तो कितना आएगा, बारह ही आएगा, ठीक है। आप करके भी देख लीजिएगा यहाँ पर, जैसे छः और यहाँ पे बारह, अब इनका लघुत्तम समापवर्तक निकालेंगे, देखिए तीन तीन दोने छः और तीन चौक बारह, अब इसको भी काट देंगे, दो एक कम दो दोने, अब यहाँ पर दो एक कम एक एक आ गया, यहाँ पे दो, देखिए तीन दो और दो, मतलब तीन दोने छः, छः दोने बारह, मतलब टोटल कितना आ रहा है, बारह ही आ रहा है। तो लघुत्तम समापवर्तक हमको कितना लेना है, बारह। अब बारह जो आया, जो लघुत्तम समापवर्तक, इसको हम छः से भाग देंगे तो छः दोने मतलब दो आया भागफल। अब दो का गुणा किससे करेंगे, तीन से करेंगे, इस तीन से करना है तो दो तिया छः। उसी प्रकार बारह, बारह को भाग देंगे बारह से तो बारह एक कम एक आएगा, भागफल एक का गुणा ऊपर वाले से कीजिए, एक पंच छः पाँच, मतलब छः में ए पाँच जाएगा, कितना बचेगा एक, एक बटे बारह हो गया। उसी प्रकार बी का भी निकालेंगे तो बी का पुराना अनुपात है दो अनुपात दो बटे छः, पुराना अनुपात क्या है दो बटे छः। ये देखिए हमने लिखा है कि बी का अनुपात दो है तो इसको हमने क्या लिखा दो बटे छः, और सी का एक बटे छः, तो दो बटे छः, तो यहाँ पर दो बटे छः माइनस तीन बटे बारह, तीन बटे बारह कहाँ से आया, तो नया अनुपात से निकालेंगे। यहाँ पर देखिए नया अनुपात दिया हुआ है तीन बटे बारह, तो दो बटे दो बटे छः माइनस तीन बटे बारह कर दिए, तो हमारा यह देखिए दो बटे छः माइनस तीन बटे बारह, अब यहाँ पर भी बारह आ गया। अब छः से भाग देंगे इस बारह को तो छः दोने दो आएगा, दो भाग फल आएगा, दो का गुणा करेंगे ऊपर से दो दोने चार। उसी प्रकार बारह से बारह का भाग भाग देंगे तो एक आएगा, बारह एक कम में कट जा रहा है, एक का गुणा ऊपर वाले से करेंगे तो एक तिया तीन, तो चार में तीन जाएगा तो एक बटे बारह हो जाएगा। अब हम चलते हैं यहाँ पे तीसरा वाला को, सी, सी का कितना त्याग किया, तो सी जो है, सी का हिस्सा है, पुराना अनुपात है एक बटे छः। हमने यहाँ पर फिर बता रहे हैं आपको कि सी का हिस्सा एक था, हम इसको क्या लिखे, एक बटे छः लिखे हैं। एक बटे छः पुराना अनुपात, नया अनुपात सी का कितना है, दो है, तो दो बटे बारह। तो देखिए एक बटे छः माइनस दो बटे बारह, अब इसका भी हम लघुत्तम समापवर्तक कितना है बारह। अब छः से भाग देंगे इस बारह को तो दो भाग फल आएगा, दो का गुणा ऊपर वाले इसके दो एक कम दो, उसी प्रकार बारह से बारह का भाग देंगे तो कितना आएगा, बारह एक कम एक का गुणा ऊपर वाले से करेंगे एक दो ने दो, मतलब दो में दो गया कितना आएगा, शून्य, शून्य बटे बारह, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है आपको त्याग अनुपात निकालना है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात क्या है, तो यहाँ पर ए और बी का जो त्याग अनुपात है वो निकला है, यहाँ पर सी का क्या है, शून्य दिखा रहा है, तो शून्य मतलब उस, उसने त्याग किया ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो त्याग अनुपात निकला वो है ए और बी, ए बी बराबर एक बटे बारह अनुपात एक बटे बारह, अर्थात एक अनुपात एक होगा। त्याग अनुपात क्या होगा, एक अनुपात एक। तो इस प्रकार से जो है यह प्रश्न बनेगा, ठीक है। उदाहरण क्रमांक दस को आप समझ गए होंगे कि इसी प्रकार से क्वेश्चन को बनाना है। अब उदाहरण क्रमांक ग्यारह को भी आपको समझा देता हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो। तो अ ब स द चार साझेदार हैं एक फर्म में, और जिनका लाभ विभाजन अनुपात दिया हुआ है, यहाँ पर देखिए नौ छः पाँच पाँच, नौ छः पाँच पाँच ये दिया हुआ है, ठीक है, लाभ विभाजन अनुपात दिया हुआ है। तो यहाँ पर क्या चीज़ ध्यान देना है फिर से, तो यहाँ पर हमको बोल रहा है कि ई फर्म में एक बटे पाँच भाग के लिए नया साझेदार आता है, ई को बना रहे हैं, ई को, ठीक है, एक बटे पाँच भाग के लिए स्पष्ट दिया हुआ है। भविष्य में अ ब स द का नया लाभ विभाजन अनुपात तीन चार दो एक होगा। अ ब स द का और ई के प्रवेश के बाद नया अनुपात ज्ञात कीजिए। यहाँ पर फिर क्या बोल दिया प्रश्न में, नया अनुपात ज्ञात करने के लिए बोला है, ठीक, और वहाँ पे ई का भाग दे दिया है, इस चीज़ को विशेष याद रखना है, ई का भाग दे दिया है, तो ई, ई जो है प्रवेश कर रहा है, तो ई प्रवेश कर रहा है तो कितना भाग ले रहा है, एक बटे पाँच भाग, तो फर्म का कुल भाग जो था उसमें से एक बटे पाँच भाग को घटाएंगे। तो हम इसको माना कि वाला जो प्रश्न होता है उसी तरीके से बनाएंगे। तो माना कि व्यापार का लाभ एक है, कितना है, एक है, मानक व्यापार का लाभ एक है, जिसमें से ई को दिया जाने वाला भाग एक बटे पाँच है, तो हम क्या करेंगे, ई के भाग को घटा देंगे इस एक में से, तो शेष भाग निकल जाएगा। तो शेष साझेदारों का भाग यहाँ पे लिखा है, देखो ए बी सी डी, इन चारों साझेदार का जो भाग है वो कितना निकला, तो एक में से एक बटे पाँच को माइनस कर देंगे, तो एक को हम क्या लिख सकते हैं, एक बटे एक लिख सकते हैं, या एक सही एक, एक माइनस एक बटे पाँच भी लिखेंगे तो भी चलेगा। तो एक यहाँ पर से पाँच से पाँच एक, यहाँ पे एक और पाँच का लघुत्तम समावर्तक लेंगे तो पाँच आएगा, ठीक है, या एक बटे एक माइनस एक बटे पाँच करेंगे तो भी उतना ही आएगा, ठीक है, क्योंकि पाँच एक कम पाँच माइनस एक बटे पाँच करते हैं हम। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, पाँच माइनस एक बटे पाँच हो गया, लघुत्तम समावर्तक लिए तो पाँच आया, एक का पाँच है तो एक पंचे पाँच का ऊपर वाले से पाँच एक कम पाँच, उसी प्रकार यहाँ पर पाँच का पाँच एक कम एक एक कम एक, ठीक है, इस प्रकार से बराबर चार बटे पाँच। या आप इसको कैसे लिख सकते हैं, पाँच सही एक बटे पाँच लिख सकते हैं, तो पाँच एक कम पाँच, सॉरी एक एक है, माना कि व्यापार का लाभ कितना है एक, तो एक में एक बटे पाँच को माइनस कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, पाँच एक कम पाँच माइनस ये एक है, एक ही रहेगा बटे पाँच बराबर क्या आ जाएगा, ये चार बटे पाँच, ऐसे भी लिख सकते हैं इसको आप, ठीक। लेकिन ऐसे भी लिखना है, आप ऐसे भी उपयोग कर सकते हैं। क्लियर है, दोनों का मतलब ही वही है। फिर चौथा है, शेष भाग को पुराने साझेदार भविष्य में अपने नए अनुपात में वितरित करेंगे। मतलब इस चार बटे पाँच भाग जो आया शेष भाग, इसी को हमको पुराने जो साझेदार हैं ए बी सी डी, इनका जो अनुपात दिया हुआ है यहाँ पर देखिए तीन चार दो और एक, पहले अलग था लेकिन अब अलग है, तो इस अलग वाले में से निकालना है आपको। नया जो लाभ विभाजन अनुपात जो दिया है भविष्य में बोल रहा है, इसी भविष्य में वाले से ही गणना करनी है उसके, ना कि पुराने वाले से, इसको याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए शेष साझेदारों से शेष भाग पुराने साझेदार भविष्य के लिए नए अनुपात में वितरित करेंगे। कौन सा अनुपात में वितरित करेंगे, तो ये है दिया हुआ है तीन चार दो और एक, तो यहाँ पे लिख देते हैं तीन अनुपात चार अनुपात दो अनुपात एक, ठीक है, तीन अनुपात चार अनुपात दो अनुपात एक। तो यहाँ पर देखिए अ का तो तीन, तीन बटे मतलब कितना हो जाएगा ये तीन चार दो और एक कितना होता है, तीन चार तीन सात आठ नौ एक दस, मतलब इसको क्या लिख सकते हैं तीन बटे दस, चार बटे दस, दो बटे दस और एक बटे दस। तो यहाँ पे देखिए तीन बटे दस लिख दिए, इसके ब का चार बटे दस लिख दिए यहाँ पर से, और ये दो बटे दस और एक बटे दस, ठीक। तो अ का भाग तो उस चार बटे पाँच ये जो शेष भाग है ना, इसी में से जो हिस्सा है वो उसमें का तीन बटे दस भाग जो है अ प्राप्त करेगा, और उसी हिस्से में से चार बटे दस भाग ब प्राप्त करेगा, और इसी चार बटे पाँच में से दो बटे दस भाग स प्राप्त करेगा, और इसी चार बटे पाँच में से एक बटे दस भाग यहाँ पर अनुपात दिया है, एक बटे दस भाग कौन प्राप्त करेगा, द प्राप्त करेगा, ठीक है। तो सीधा का का है तो इसलिए हम गुणा कर देंगे, तो चार तिया बारह, पाँच दहम पचास, चार चौक सोलह, पाँच दहम पचास, चार दूने आठ, पाँच दहम पचास, चार एक कम चार, पाँच दहम पचास, ठीक है, सबका आ गया। उसके बाद देखिए ई का भाग, ई का भाग तो एक बटे पाँच, ये कहाँ से आया, प्रश्न अनुसार ये नया साझेदार को भाग में प्रवेश कितना दिए, एक बटे पाँच भाग के लिए। यहाँ पर से देखिए ई फर्म में एक बटे पाँच भाग के लिए नया साझेदार आता है, तो इसको एक बटे पाँच भाग के लिए साझेदार बनाया ना, तो इसका जो भाग है उसको हमने जैसा का तैसा लिख दिया यहाँ पे ई का भाग एक बटे पाँच। अब यहाँ पे दस बटे दस का गुणा क्यों किए, तो यहाँ पर देखिए सबके हर में क्या है पचास पचास और इसके हर में क्या है पाँच है, तो कहाँ बनेगा, इसको भी हमको उसी समान बनाना पड़ेगा ताकि हर जो है बराबर हो। तो हर को बराबर करने के लिए हमने दस का गुणा किया, पाँच दहम पचास, तो जब नीचे हर में गुणा करते हैं तो अंश में भी उतनी ही संख्या का गुणा करना पड़ता है। तो यहाँ पर देखिए दस बटे दस का गुणा कर दिए तो दस एक कम दस और पाँच दहम पचास। इस प्रकार जो नया अनुपात बनेगा वह है बारह सोलह आठ चार दस। तो यहाँ पर देखिए नया अनुपात बना दिए बारह सोलह आठ चार दस। इस प्रकार से जो है यह प्रश्न जो है सॉल्व होगा, ठीक है।
इस प्रकार से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करते जाना है, समझते जाना है। देखिए एक बार और एक बात और हमेशा याद रखिए, कोई चीज़ अगर आप समझ में नहीं आता है, किसी चीज़ में डाउट होता है, तो आप वीडियो को एक बार और फिर से चला करके देखिए तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। कई बार क्या होता है, ध्यान जब हम बताते रहते हैं ध्यान कहीं दूसरा तरफ चला जाता है, तो भी वो वो चीज़ें जो है वो मैटर याद नहीं रहती और बाद में हमको समझ में नहीं आता। इसलिए आप हो सके तो वीडियो को एक बार दो बार रिवीजन करके देखिए, तो आपको पूरी पूरी बातें जो है एक एक बातें क्लियर होते जाएगी। और मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों के लिए कि एक एक चीज़ को आप लोगों के दिमाग में फिट हो सके, ऐसी चीज़ें बता पाऊँ, आपको समझा पाऊँ। तो ये आज के लिए बस ये ग्यारहवां नंबर का जो क्वेश्चन था उदाहरण का, इसको हमने देखा। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 18 से स्टार्ट करेंगे, क्योंकि ख्याति से संबंधित, सॉरी ये त्याग अनुपात से संबंधित जो प्रश्न है उसी में है अठारह नंबर से। और हम नए बुक से पढ़ रहे हैं, और कौन सा बुक है आप तो जानते हैं, नवबोध प्रकाशन के बुक से मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, नवबोध प्रकाशन का लेखा शास्त्र का बुक से, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, और अधिक से अधिक जो है वीडियो को आप शेयर अवश्य कीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए अगर वीडियो बना रहा हूँ तो मैं भी चाहता हूँ कि ये जो वीडियो है वो अधिक से अधिक स्टूडेंट तक पहुँचे और सबको इसका फ़ायदा हो, और सबके फ़ायदे में ही सबकी भलाई है। ज्ञान बांटने से बढ़ता है, छुपाने से घटता है। इन चीज़ों को हमेशा याद रखिए। आपके अंदर जो कला है वो आगे चल कर के निखरेगी, और आप भी अपना ज्ञान बांटिए और लोगों तक पहुंचाइए। इसी कड़ी में मैं आप लोगों से भी निवेदन करता हूं कि अधिक से अधिक मेरे वीडियो को कॉमर्स के स्टूडेंट तक अवश्य पहुंचाइए, ताकि सब जो है घर बैठे मुफ्त में शिक्षा प्राप्त कर सकें। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।